प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो दिवसीय दौरे पर केरल में हैं। इस दौरान उन्होंने 25 अप्रैल को Thiruvanthamputam सेंट्रल स्टेशन से Thiruvanthamputam और कासरगोड के बीच राज्य की पहली Vande Bharat ट्रेन को हरी झंडी दिखाई। ये ट्रेन 11 जिलों में चलेगी। Thiruvanthamputam पहुँचने पर पीएम मोदी ने रोड शो करके लोगों का अभिवादन भी किया। इसके बाद वे सेंट्रल रेलवे स्टेशन के लिए रवाना हो गए। पीएम मोदी ने कहा, केरल में गेज परिवर्तन, इलेक्ट्रिफिकेशन के अनेक प्रोजेक्ट पूरे हुए हैं।
केरला में गेज परिवर्तन, डबलीकरण और इलेक्ट्रिफिकेशन के अनेक प्रोजेक्ट पूरे हुए हैं। आज भी Thiruvanthamputam सहित केरला के तीन स्टेशनों को आधुनिक बनाने का काम शुरू हुआ है। ये स्टेशन सिर्फ रेलवे स्टेशन ही नहीं है, बल्कि मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट हब बनेंगे।
Vande Bharat ट्रेन को हरी झंडी दिखाने के बाद पीएम मोदी ने Thiruvanthamputam में डिजिटल साइंस पार्क की आधारशिला रखी। इसी के साथ Vande Bharat एक्सप्रेस को हरी झंडी दिखाने से पहले पीएम मोदी ने ट्रेन के डिब्बे के अंदर स्कूली बच्चों के एक ग्रुप के साथ बातचीत भी की और इसी दौरान उन्होंने कहा, बीते नौ साल में भारत में कनेक्टिविटी के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए अभूतपूर्व स्पीड और स्केल पर काम किया जा रहा है।
बीते नौ वर्षों में भारत में कनेक्टिविटी के इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए अभूतपूर्व स्पीड और अभूतपूर्व स्केल पर काम किया जा रहा है। इस साल के बजट में भी हमने 10 लाख करोड़ रुपए से अधिक इंफ्रा पर खर्च करना तय किया है। आज हम देश में पब्लिक ट्रांसपोर्ट और लॉजिस्टिक्स सेक्टर का पूरी तरह से कायाकल्प कर रहे हैं।
पीएम मोदी के साथ केंद्रीय रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव भी मौजूद रहे। इस दौरान उन्होंने कहा, केरल में हम विश्व स्तरीय सिग्नलिंग सिस्टम लाएँगे, ट्रैक जियोमेट्री बदलेंगे, कई जगहों पर हम कर्व हटाएँगे और ट्रैक को सीधा करेंगे।
We will be installing world-class signaling system. We'll change the track geometry. At many places, we will be removing the curves and straighten the tracks.
Vande Bharat train को हरी झंडी दिखाने के बाद पीएम मोदी ने देश को आज पहली वाटर मेट्रो की सौगात भी दी। ये मेट्रो बाकी मेट्रो से बेहद अलग है, क्योंकि अब आप पानी पर चलने वाली मेट्रो का लुत्फ उठा सकेंगे। कोची वाटर मेट्रो अपनी तरह की एक परियोजना है जो कोची शहर के साथ कनेक्टिविटी के लिए बैटरी चालित इलेक्ट्रिक हाइब्रिड बोट्स के जरिए कोची के आसपास के 10 आइलैंड्स को जोड़ती है।
For watching the video. If you like it, please press the like button, share your views in the comment section, and please subscribe to India News TV for more such updates.